गोरकपूर में कोरोना मरीदों की संख्या अपकम होती जा रही है, आंक्रे लगातार 50 के नीचे आ रहे हैं, बुदवार को 24 गंटे के अंदर केवल 23 ने मरीद मिले हैं, इसके बाद से जिले में संकरमितों का आंकड़ा 20,126 पहुच गया है, इनमें 19,363 लोग ठीक हो चुके हैं, जबकि मौतों की संख्या 323 हो गई है, वही जिले में एक्टिव केस की संख्या 426 रह गई है, इसकी पुष्टी सीमो डाक्टर श्रीकान तिवारी ने की है, कुरोना की रफ्तार कम होने से स्वासिभाग और जिला परशासन ने राहत की सांस ली है, सीमो डाक्टर श्र में आने वाले कम से कम 20 लोगों की विजाच लगातार की जा रही है, बुधवार को मिली कुरोना रिपोर्ट में शहर की बात करें तो महस 13 नए मरीज मिले हैं, इनमें कैंट थाना छेत में सरवाधिक 7 मरीज शामिल हैं, इसके अलावा शाहपूर, कोतवाली, चिलुआताल और राजगाट में एक-एक और गोरकना थाना छेत में दो मरीज मिले हैं, जबकि ग्रामीट शेतरों में 9 नए मरीज मिले हैं, इनमें सरदार नगर, गगहा और कौडी राम में एक-एक, खुरा बार, बांस गाउं और चरगावा में दो-दो मरीज मिले हैं, इसके लावा एक मरीद अलग थाना च्छेत का है। इसकी पुष्टी करते विए CMO डॉक्टर श्रीकान तीवारी ने बताया कि जिन जगहों पर कुरोना संकर्मित मरीद पाए गए हैं वहाँ पर सनिटाइजेशन का कार कराया जा रहा है। साथ ही लोगों से विशेश साउधानियों को बरतने की अपील की जा रही है। दोगस की दूरी, मास्क है जरूरी, समाजिक दूरी का करें पालन, अपने और अपने परिवार को बनाए स्वस्त और सुरचित। सीमोर डाक्टर शरीकान तिवारी ने बताया कि इस विमारी से बचने के लिए विशेश सत्रक्ता बरतनी होगी क्योंकि इसका वाइरस ठंड में ज्यादा असर करता है। इसलिए लोगों को भीर भार से बचते हुए मास्क का इस्तेमाल करना होगा जब तक करोना की वैक्सीन नहीं आ जाती तब तक मास्की सबसे बड़ा हत्यार है।